शादी के बाद ससुराल की दहलीज पर कदम रखने के कुछ ही समय में पति पत्नी के संबंधों में दरार आ रही है। आपस में तालमेल न होने पर नौबत तलाक तक पहुंच जाती है। इस तरह के कई हाई प्रोफाइल मामले रविवार को पुलिस लाइन परामर्श केंद्र में पहुंचे। ऐसे मामलों में काउंसलिंग कराई गई।
आपसी तालमेल न होने के कारण परिवार बिखर रहे हैं। शादी के बाद माता-पिता बेटी को हंसी खुशी विदा करते हैं, लेकिन ससुराल की दहलीज पर कदम रखने के कुछ ही समय में पति पत्नी के संबंधों में दरार आ रही है। पुलिस लाइन परिवार परामर्श केंद्र में इस तरह के हाई प्रोफाइल मामले आए दिन आ रहे हैं। हरिपर्वत क्षेत्र में रहने वाली युवती की शादी कानपुर में कारोबारी के बेटे से हुई थी। ससुराल में लड़की कुछ समझ नहीं पाई कि विवाद शुरू हो गया। ससुराली जनों का कहना है कि बहू का बात करने का तरीका अच्छा नहीं है। पति तलाक लेने की जिद पर अड़ा हुआ है, लेकिन युवती साथ रहना चाहती है। काउंसलरों ने समझाने का प्रयास किया, लेकिन दोनों अपनी अपनी जिद पर अड़े हुए हैं।
परिवार परामर्श केंद्र में भिन्न भिन्न तरीके के मामले आते हैं अलग अलग तरीक़ों के आते हैं। पहले तो रेगुलर एक ही तरह के आते थे, अब बहुत अलग अलग तरीके के मामले आते हैं। सबसे बड़ी विडंबना ये है कि जो शादी हैं वो दो महीने, तीन महीने, चार महीने से ज़्यादा चल नहीं रही हैं। यहाँ बहुत सारे मामले ऐसे आए हैं जिनकी शादियों को लगभग छः महीने हुए हैं। आज मैंने ऐसे आठ से दस मामले देखे जिन मामलों में शादी को तीन या चार महीने हुए हैं और शादियाँ टूट रही हैं। करीब शादी के दस महीने हुए हैं तो लड़की छः महीने से मायके में रह रही है, शादी के चार महीने हुए तो लड़की तीन महीने से मायके में रह रही है। एक केस तो ऐसा भी है कि लड़की केवल पंद्रह या सोलह दिन ही केवल अपने ससुराल में रही। एक केस यहाँ कानपुर का आया था, उसमें लड़की केवल सोलह, सिक्सटीन एंड सेवनटीन डेज ही अपने ससुराल में रही, बाकी दिन वो अपने मायके में ही है। कारण ससुराल जनों को उसकी बोलचाल समझ में नहीं आ रही, उसकी बोलचाल का जो तरीका है वो उनको समझ में नहीं आ रहा। उनको लग रहा है बहुत ही खड़ी बोली बोलती है, जैसे कि हमारे आगरा में बोला जाता है, उनको लगता है कि बहुत ही खड़ी बोली बोल रही है, बदतमीजी से बात करती है, लीजिएगा, दीजिएगा, रखिएगा, इस तरह से बात नहीं कर रही है। तो इन सिर्फ यही एक कारण बन गया है कि उसको वो लड़का तलाक देने के लिए तैयार है, वो किसी कीमत पर उसको रखने के लिए तैयार नहीं है और तलाक देना चाहता है। चूँकि लड़की रहना चाहती है, क्योंकि भाषा को तो सुधारा जा सकता है, लेकिन जो बात मन में घुस गई है उसको कोई कैसे सुधार सकता है।
कमला नगर क्षेत्र की रहने वाली युवती का विवाह दिल्ली में कारोबारी के बेटे के साथ हुआ था। बताया गया है कि शादी के बाद पति पत्नी गोवा घूमने गए थे, लेकिन गोवा में भी झगड़ा होता रहा। घर लौटने पर भी संबंधों में सुधार नहीं हुआ और बिखराव की नौबत आ गई। आरोप है कि पति किसी बहाने से पत्नी को उसके मायके छोड़ गया। काउंसलरों का कहना है कि लड़की अधिक पढ़ी लिखी है, एमबीए करने के बाद नोएडा के किसी कंपनी में एचआर है। पत्नी की एजुकेशन ज्यादा होने पर पति के अंदर विद्वेष पैदा हो रहा है। काउंसलरों ने समझाया, लेकिन पति रखने को तैयार नहीं है। लड़की किसी भी सूरत में साथ रहने को तैयार है।
उसमें एक ही मामला मुझे थोड़ा दिखाई ऐसा दिया है कि जिसमें कुछ तो ईगो प्रॉब्लम और कुछ विचारों का तालमेल ना बैठ पाना, जिसकी वजह से घर टूटने की स्थिति में आ गया है। दोनों पक्षों को समझाया गया और बातचीत करने के लिए समय भी दिया गया है। शिकायतकर्ता पक्ष जो लड़की का पक्ष है, वो उस चीज़ पे एग्री है और वो बातचीत करने के लिए भी तैयार है। और द्वितीय पक्ष को भी कहा गया कि बातचीत करें और बातचीत करके समस्या का समाधान करने का प्रयास करें। अगली तिथि इन दोनों को 22 तारीख की दे दी गई है। 22 तारीख को पुनः उपस्थित होंगे। अभी जो इस चीज़ में महसूस किया गया वो बच्चे की जो लड़का है, जो पति है, पति थोड़ा कम एजुकेटेड है, पत्नी हाईली क्वालिफाइड है, जॉब भी करती है। और अब जो परिस्थितियाँ हैं उनके हिसाब से तालमेल नहीं बैठ पा रहा था, तो दोनों को समझाया गया है, दोनों को तो अगली तारीख दी गई है। इसमें मेन बात आ जाती है कि सबसे बड़ी चीज़ है आपसी तालमेल ना बैठा पाना। जब तक आपसी तालमेल नहीं बैठ पाता तब तक प्रॉपर वे में शादी नहीं चल पाती और दोनों की ही ओर से ईगो प्रॉब्लम आ जाती है। फिर दोनों की तरफ से कहीं ना कहीं पक्षकार खड़े हो जाते हैं, जो सही सलाह देने की बजाय गुमराह कर देते हैं और मामला यहाँ तक आ जाता है।
परिवार परामर्श केंद्र प्रभारी इंस्पेक्टर इतुल चौधरी की देखरेख में काउंसलिंग कराई जा रही है। काउंसलरों के साथ इंस्पेक्टर भी पति पत्नी से बात कर समझाने का प्रयास कर रहे हैं। रविवार को अड़सठ दंपतियों को काउंसलिंग के लिए बुलाया गया था, जिनमें से 10 दंपतियों का समझौता कराया गया, लेकिन सात मामलों में मुकदमे के आदेश दिए गए हैं। Sea News के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।